Hello everybody, welcome to ashish singh lectures. I am Madiha Khan, your friend who is here to help you with your English language. तो आज की क्लास में हम स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारा न्यू चैप्टर जिसका नाम है द नेकलेस। भाई अब द नेकलेस, नेकलेस का क्या काम है एक स्टोरी में? तो भाई ये जो स्टोरी आज मैं आपको बताने वाली हूँ ना, ये पूरी स्टोरी ही नेकलेस के अराउंड रिवॉल्व करने वाली है। वो किस तरीके से, वो हम जानेंगे इस स्टोरी में। फिलहाल जान लो कि इसके ऑथर कौन है, Guy De Maupassant. ठीक है, इसके ऑथर जो हैं वो ये हैं। ठीक है, तो ये अब आप इसमें स्टार्ट करते हैं हम आगे। चलो। She was one of those pretty young ladies born as if through an error of destiny into a family of clerks. तो यहाँ पे एक लेडी की बात हो रही है जो बहुत अच्छी, बहुत खूबसूरत सी थी, लेकिन दुर्भाग्य से जो है क्लर्क्स के घर में पैदा हो गई थी। She had no dowry, no hopes, no means of becoming known, loved and married by a man, either rich or distinguished, and she allowed herself to marry a petty clerk in the office of the Board of Education. तो कोई मतलब वो दहेज वाली चीज़ नहीं, कोई आशा नहीं, कुछ नहीं, कोई चाह नहीं थी कि एक अच्छे मतलब रिच आदमी से शादी करनी है कुछ, और उन्होंने खुद को अलाउ कर लिया था एक पेटी क्लर्क। पेटी छोटा सा मतलब छोटे स्तर पर कोई क्लर्क, उससे उन्होंने शादी कर ली थी। She was simple but she was unhappy. Simple सी लड़की थी, सिंपल सी लेडी थी, कोई ऐसी कोई चाह नहीं थी ज़्यादा, लेकिन अनहैप्पी थी, खुश नहीं थी। She suffered incessantly. Incessantly होता है भाई तुम्हारा, इंसेसेंटली होता है निरंतर। ठीक है, यहाँ लिखती हूँ मैं, निरंतर मतलब कंटिन्यू, मतलब वो सफर ही करती रहती थी, परेशानी होती रहती थी। Feeling herself born of all delicacies and luxury. उनको हमेशा मतलब ये फील होता था कि यार काश कि मैं किसी बड़े घर में मतलब पैदा हुई होती तो मेरे पास हर चीज होती, हर खाने से लेकर हर लग्जरियस चीज मेरे पास होती। फिर all these things tortured and angered her. ये जो सारी चीजें ना वो उन्हें बहुत ज्यादा टॉर्चर करती थी और बहुत ज्यादा उन्हें उस चीज की वजह से गुस्सा आता था। When she seated herself for dinner opposite her husband, who uncovered the curtain with a delighted air, saying, Oh, the good pot pie. जब वो बैठी, मतलब यहाँ पे देखो उनके घर का सीन चल रहा है कि उनके हस्बैंड के साथ वो खाना खाने बैठी, तो उनके जो हस्बैंड है उन्होंने क्या किया, वो कवर हटाया और वहां पे खाने में क्या था, पॉट पाई। तो उनके हस्बैंड क्या बोले, ओह अ गुड पॉट पाई, मतलब एक अच्छी पॉट पाई। पाई पता है ना, खाते हैं हम एप्पल पाई और ये वाली, वो वाली बात यहाँ हो रही है। ठीक है, देख लो फिर आगे चलते हैं।
चलो अब क्या हुआ आगे? I know nothing better than that. She would think of elegant dinners, of shining silver. She thought of the exquisite food served in marvelous dishes. है ना, एक्सक्यूजिट होता है तुम्हारा उत्तम, मतलब बहुत अच्छी, है ना। तो वो क्या है कि भाई वो क्या बोलती, क्या सोचती है कि मुझे इससे ज़्यादा अच्छी चीज़ तो मैंने कभी सोची नहीं, और फिर वो अच्छी अच्छी चीज़ों के बारे में सोचने लग जाती हैं, है ना, खाने की। She had neither frocks nor jewels, nothing. उनके पास ना ही अच्छे कपड़े थे, ना ही अच्छी ज्वेलरी थी, कुछ भी नहीं था उनके पास पहनने को। And she loved only those things. अब देखो एक लड़की, एक वुमेन है, उसके लिए क्या मैटर करेगा सबसे ज़्यादा? उसके कपड़े, उसके आभूषण, उसके गहने, यही चीज़ें मैटर करेंगी। She had a rich friend, a schoolmate at the convent who she did not like to visit. उनकी एक फ्रेंड थी जो बहुत अमीर थी उनके स्कूल के टाइम में, जिसे वो मिलना पसंद नहीं करती थी। क्यों? क्योंकि उन्हें क्या होता था, वो सफ़र करती थी, फिर उन्हें क्या लगता था कि यार इसके पास हर चीज़ है, मेरे पास कुछ नहीं है, ऐसा होता है ना। तो वो उनको बहुत सफ़र होता था जब भी वो वापस आती थी। She wept for whole days. Wept होता है रोना, है ना, पास्ट फॉर्म लिखी हुई है। For whole days from despair and disappointment. Despair and disappointment दोनों ही होती है निराशा। One evening her husband returned elated, bearing in his hand a large envelope. अब एक दिन क्या होता है, उनके हस्बैंड क्या होते हैं, खुश होके, इलेटेड होना, उत्तेजित होना, और उनके हाथ में क्या होता है, एक एनवेलप होता है, एनवेलप लिफाफा होता है। Here he said, here is something for you, और वो अपनी वाइफ को देते हैं और क्या बोलते हैं कि लो तुम्हारे लिए कुछ है। She quickly drew out a printed card on which were inscribed these words. Inscribed लिखे हुए, वो जल्दी से वो कार्ड निकालती है उस एनवेलप में से, और उसके अंदर क्या लिखा होता है, उसके अंदर लिखा होता है the minister of public instruction and madam George Ramponneau. Madam और मैडम सेम चीज है, है ना। As the honour of M N M M E, ये जो एम एम ई लिखते हैं ना, ये क्या है, शॉर्ट फॉर्म है किसकी, मैडम की, ठीक है। ये समझ आ गया। यहाँ पे एम एम ई जो भी आएगा वो मैडम की शॉर्ट फॉर्म है। तो उन्होंने यहाँ क्या लिखा, as the honour of mister and madam Loisel's company Monday evening January 18 at the minister's residence. तो यहाँ पे क्या हुआ था कि इनविटेशन कार्ड आया था, कहाँ से, मिनिस्टर ऑफिस से, कि भाई कौन, एक तो मिस्टर और फिर मैडम लोइजल, मतलब दोनों जो हस्बैंड वाइफ थे जिनकी हम अभी स्टोरी पढ़ रहे हैं, उनको जो है मिनिस्टर ने इनवाइट किया था, ठीक है। इतना क्लियर हो गया, इतना समझ आ गया। चले आगे।
Instead of being delighted as her husband had hoped, she threw the invitation spitefully upon the table. Spitefully. है ना? तो यहाँ पे क्या हुआ, उन्होंने क्या किया भाई, खुश होने की जगह क्या किया, उसे दुर्भावना से फेंक दिया। स्पाइटफुली होना, दुर्भावना, दुर्भावना मतलब कि भाई नहीं पसंद आया, गंदे तरीके से उन्होंने फेंक दिया। What do you suppose I want with that? अब वो बोलते हैं कि मैं इसका क्या करूँ, तुम क्या चाहते हो मैं इसका क्या करूँ, वो गुस्सा हो जाती हैं। But my dearie I thought it would make you happy. तो उनके हस्बैंड बोलते हैं बट मेरी प्रिय, मेरी डियरी, मुझे लगा कि तुम इस चीज से खुश होगी। You never go out and this is an occasion and a fine one. तुम कभी भी बाहर नहीं जाती और अभी एक हमारे पास एक अच्छा अवसर आया और बहुत अच्छा फाइन वन, भाई मिनिस्टर ऑफिस से कार्ड आया तो बहुत अच्छी पार्टी होने वाली थी। Everybody wishes one and it is very select, not many are given to employees. सब ही ऐसी पार्टी की चाह रखते हैं और सबको, सारे एम्प्लॉयज को ये चीज नहीं मिलती है। You will see the whole official world there. तुम वहाँ पे पूरा जो भी मेरा ऑफिस का स्टाफ है, सारा जो भी ऑफिशियल वर्क है, वहाँ तुम्हें सब वो पूरा वर्ल्ड देखने को मिलेगा। What do you suppose I have to wear to such a No, she looked at him with an irritated eye and declared impatiently. पहले तो वो ऐसे देखती है उसे गुस्से से, फिर बोलती जल्दी, डिक्लेयर्ड इम्पेशेंटली, जल्दी से बोलना, डिक्लेयर करना, बताना, बोलना। What do you suppose I have to wear to such a thing as that? वो बोलती है इतनी अच्छी पार्टी में तुम्हें क्या लगता है मेरे पास पहनने के लिए है क्या, क्या पहन के जाऊं मैं? He had not thought of that, he stammered. Stammered होता है एकदम हकलाना या हिचकिचाना, है ना? मतलब उन्होंने ये, उन्होंने ये तो सोचा कि वो जाती नहीं जाएगी, लेकिन जब उसने ये बात रखी उनकी वाइफ ने कि मेरे पास पहनने के लिए है क्या जो मैं जाऊं, तो उन्होंने ये चीज सोची नहीं थी, तो वो एकदम रुक गए, हकला गए, है ना। Why the dress you wear when we go to the theatre? वो बोलते हैं कि वो ड्रेस क्यों नहीं पहन लेती जो हम मूवीज देखने, थिएटर देखने जाते हैं, वो पहन लो। It seems very pretty to me. He was silent, stupefied in dismay at the sight of his wife weeping. अब क्या होता है, वो बोलते हैं कि जो हम थिएटर जाते हैं, अगर हम वो वाली, तुम वो वाली ड्रेस पहन लो, मुझे तो वो बहुत ज्यादा ही सुंदर लगती है। और he was silent stupefied in dismay. Stupefied क्या होता है? स्टूपिफाइड होना बिल्कुल भाई बंदा सुन हो गया, शांत हो गया और सुन हो गया, ठीक है। डिसमे एकदम दुख हो गया उसको इस बात का, इस तरीके से, ठीक है। He stammered, what is the matter, what is the matter, है ना। अब वो क्या होता है कि भाई वो क्या करता है भाई, हकला जाता है, उसने सोचा नहीं होता, वो कहता है कि अच्छा क्या प्रॉब्लम है, क्या मामला है, मुझे बताओ। By a violent effort she had controlled her vexation. Vexation होता है चिड़चिड़ापन।
है ना। तो एक मतलब बहुत ज़्यादा एफर्ट लगा उन्हें अपना चिड़चिड़ापन रोकने के लिए उनकी वाइफ को। और फिर वो बोली एक काम शांत वॉइस में, wiping her moist cheeks, nothing, और एकदम अपना चिड़चिड़ापन रोक कर और सब अपने आंसू वासू पोंछ कर उन्होंने बोला कि कुछ नहीं। Only I have no dress and consequently I can not go to this affair, क्योंकि मेरे पास कोई अच्छे कपड़े नहीं है पहनने के लिए, इसीलिए इसकी वजह से मैं इस पार्टी में, इस अफेयर में नहीं जा सकती। Give your card to some colleague whose wife is better fitted out than I. वो बोलते हैं कि आप किसी अपने कलीग को ये कार्ड दे दो जिसकी वाइफ एटलीस्ट मुझसे तो अच्छी लगे और जा पाए, जिसके पास एटलीस्ट एक अच्छी ड्रेस हो। He was grieved but answered let us see Matilda, है ना। उनका नाम क्या होता है जो मैडम लोइजल है, उनका नाम है मटिल्डा, ठीक है। और वो क्या बोलते हैं, ग्रीव्ड होना, दुखी हो जाते हैं वो, उनके हस्बैंड दुखी हो जाते हैं। How much would a suitable costume cost? Something that would serve for other occasions, something very simple. अब वो बोलते हैं कि रुको तो सही, हम देखते हैं। वो दुख, दुखी हो जाते हैं, वो बोलते हैं कि मटिल्डा रुको, देखते हैं क्या कर सकते हैं। फिर वो बोलते हैं कि अच्छा तुम्हारी एक ड्रेस जो तुम दूसरे ओकेजन्स पे भी पहन सको, एक सिंपल सी प्यारी सी ड्रेस जो तुम दूसरे ओकेजन्स पे भी पहन सको, ऐसी कोई ड्रेस अगर हम लें तो उसमें कितना खर्चा होगा। She reflected for some seconds, thinking of a sum that she could ask for without bringing with it an immediate refusal and a frightened exclamation from the economical clerk. अब वो क्या बोलती हैं, वो मतलब सोचने लग जाती हैं कि क्या करूं, कितने तक की आएगी, और ऑब्वियसली वो एक क्लर्क है, उसकी सैलरी इतनी ज़्यादा नहीं होगी, है ना। तो मतलब वो हिचकिचा जाती है कि क्या बोलूं, कितने बताऊं, ये सारी चीज़ें होने लगती है। Finally she said in a hesitating voice, hesitating हिचकिचाहट वाली आवाज में वो फाइनली बोलती हैं, I cannot tell exactly but it seems to me that 400 francs ought to cover it. France देखो क्या है, फ्रांस है स्विट्जरलैंड की करेंसी, है ना, यूनिट ऑफ मनी है स्विट्जरलैंड की। तो वो हिचकिचाकर बोलती हैं कि मैं एग्जैक्टली तो नहीं बता सकती, बट हाँ तकरीबन 400 फ्रांस तो मुझे लग जाएंगे, है ना, स्विट्जरलैंड की मनी यूनिट है France. He turned a little pale, for he had saved just this sum to buy a gun that he might be able to join some hunting parties the next summer with some friends who went to shoot larks. Larks एक तरीके के पक्षी होते हैं, है ना। तो यहाँ पे क्या हुआ कि वो मतलब पीला पड़ जाता, मतलब ऐसे फीका पड़ जाता उसका फेस, क्योंकि उसने सेम इतना ही अमाउंट जो है खुद के लिए सेव कर रखा था कि वो जो है अगली गर्मियों में अपने दोस्तों के साथ जो है पक्षियों का शिकार करने के लिए एक गन खरीद पाए, उसने वो पैसे उस लिए सेव करेंगे। Nevertheless he answered very well, है ना। लेकिन फिर भी उस बेचारे ने, उसके हस्बैंड ने अपनी खुशी छुपा कर अपना जो भी था वो हटा कर बोला कि ठीक है, I will give you 400 francs but try to have a pretty dress. वो बोलता है कि ठीक है मैं आपको चार सौ रुपये, चार सौ फ्रांस जो है दे देता हूँ, बट प्लीज एक प्यारी सी ड्रेस लेकर आना अपने लिए जो आप दूसरे ओकेजन्स पर भी पहन सको।
The day of the ball approached and Madame Loisel seemed sad, disturbed, anxious, है ना। अब जो है बॉल वाला दिन आने वाला था। बॉल देखो वहाँ पे जो पार्टी होती है ना, जो बॉल डांस होता है और बॉल गाउन्स पहने होते हैं सबने, वो वाली पार्टी की बात हो रही है कि वो दिन बस आने ही वाला है, पास में ही होता है। और मैडम लोइजल जो होती है वो उदास हो जाती है और एंशियस हो जाना, एंशियस हो जाना चिंतित हो जाना, है ना, चिंता करने लग जाती हैं। Her husband said to her, no nevertheless her dress was nearly ready. But उनकी ड्रेस तो पूरी रेडी थी, फिर किस चीज की चिंता थी उन्हें। अब her husband said to her one evening, what is the matter with you, you have acted strangely for 2 और 3 डेज। अब उनके हस्बैंड जब देखते कि यार ड्रेस भी रेडी है, ड्रेस भी दिला दी, अब क्या परेशानी है, तो वो उनसे पूछते हैं कि भाई अब क्या मामला हो गया, अब क्या परेशानी है, तुम 2-3 दिन से बहुत अटपटा सा बिहेव कर रही हो। And she responded, I am very vexed not to have a jewel, nothing to adorn myself with. अब बोलती कि मैं बहुत ज़्यादा वैक्सेशन का, मैंने तुम्हें क्या बताया चिड़चिड़ापन, तो मैं बहुत ज़्यादा चिढ़ रही हूँ इस बात से कि मेरे पास कोई भी ज्वेलरी नहीं है पहनने को, कुछ भी नहीं है खुद को सजाने के लिए, अडॉर्न करना सजाना, ठीक है, खुद को सजाने के लिए मेरे पास कुछ भी ज्वेलरी नहीं है। I shall have such a poverty stricken look. अब वो बोलती कि मैं बिल्कुल ऐसी गरीब सी ही दिखूंगी वहां पे। I would prefer not to go to this party, he replied, you can wear some natural flowers. अब वो बोलती कि मुझे लगता है कि मैं नहीं जा पाऊंगी इस पार्टी में, तो उनके हस्बैंड क्या बोलते हैं कि तुम नेचुरल फ्लावर्स पहन लो, मतलब जो रियल फ्लावर्स होते हैं वो पहन लो। In this season they looked very chic. देखो चीक नहीं बोलना, शीक होता है ना, यहाँ पे सी एच की आवाज च नहीं श आएगी, तो शीक। शीक होता है बहुत ज्यादा ऐसे अच्छा सा गर्ली सा लगना है ना, वो वाली चीज होती है, फैशनेबल लगना, वो बहुत अच्छे लगेंगे इस सीजन में। She was not convinced, लेकिन वो इस चीज पर नहीं मानी। No, she replied, there is nothing more humiliating than to have a shabby air in the midst of rich women. अब वो बोलती कि नहीं, इससे ज्यादा ह्यूमिलिएटिंग, इससे ज्यादा बुरा कुछ नहीं होने वाला कि इतनी मिड्स हम यूज करते हैं बीच में, है ना, मिड्स जो वर्ड यूज होता है ये, ये होता है बीच में, कि भाई मैं अलग ही गरीब दिखूंगी, छोटी दिखूंगी उन सारी अमीर लेडीज के बीच में। Then her husband cried out, how stupid we are. फिर उसका हस्बैंड एकदम उसे कुछ याद आता है, वो बोलता अरे यार कितने पागल हैं हम। Go and find your friend Madame Forestier and ask her to lend you her jewels. अब वो बोलते हैं कि जाओ अपनी फ्रेंड मैडम फॉरेस्टियर के पास, वही जो कॉन्वेंट वाली फ्रेंड थी ना, जो रिच थी, जिसको ज्यादा अच्छा नहीं लगता था मैडम इनको लोइजल को मिलना, है ना, तो उनके पास जाओ, उनके पास तुम्हें कुछ ना कुछ ज्वेलरी मिल जाएगी। She uttered a cry of joy, it's true, she said, I had not thought of that. अब वो खुश हो जाते कि हाँ यार ये तो सच है, ये सही बात है, ये करती हूँ, मैंने तो ये चीज सोची ही नहीं।
The next day she took herself to her friend's house and related her story of distress. Next day वो क्या करती हैं, अपने फ्रेंड के पास जाती हैं और उन्हें अपनी जो भी पूरी दुख भरी कहानी होती है वो पूरी सुना देती हैं। Madam Forestier went to her closet, took out a large jewel case, brought it, opened it and said, choose my dear. Madam Forestier अपना बड़ा सारा ज्वेलरी बॉक्स, क्योंकि वो बहुत रिच है, लेकर आती हैं और बोलती हैं कि इसमें से तुम्हें जो भी चाहिए तुम सेलेक्ट कर लो। She saw at first some bracelets, then a collar of pearl, then a Venetian cross of gold and jewels of admirable workmanship. अब वो जब वो बॉक्स खोलती हैं तो मैडम लोइजल क्या क्या देखते हैं उसमें कि भाई ब्रेसलेट्स हैं अच्छे अच्छे, और क्या है पर्ल का ऐसा कॉलर टाइप बना हुआ है पूरे मोतियों का वो है, और वेनेटियन क्रॉस, वेनेटियन क्रॉस वो होता है ना, वो नहीं होता क्रॉस जो जीसस वाला क्रॉस होता है, सोने का वो क्रॉस, और भी दूसरी बहुत सारी ऐसी खूबसूरत काम की हुई ज्वेलरी थी। She tried the jewels before the glass, hesitated but could neither decide to take them or leave them. उन्होंने हर ज्वेलरी जो है आईने के सामने खड़े होकर ट्राई करी, लेकिन वो कंफ्यूज हो रही थी कि ये वाली है, मतलब वो कंफ्यूज हो रही थी कि कौन सी ज्वेलरी वो रखें। Clear? Then she asked, have you nothing more? Why yes. अब वो बोलती कि तुम्हारे पास और कुछ नहीं है, तो मैडम फॉरेस्टियर बोलती है कि हाँ क्यों? Look for yourself, I do not know what will please you. तो मैडम फॉरेस्टर बोलती हैं कि तुम अपने हिसाब से देख लो, तुम्हें जो भी चाहिए, मुझे नहीं समझ आ रहा कि तुम्हें क्या अच्छा लगेगा। Suddenly she discovered in a black satin box a superb necklace of diamonds. Diamonds चाहिए भाई। तो क्या होता है, अब वो उनकी जो नजर एक सैटिन के बॉक्स पे पड़ती है, ऐसा मखमल सैटिन होता है ना, सॉफ्ट सॉफ्ट सा, उस पे नजर पड़ती है और उसके अंदर क्या होता है, एक डायमंड नेकलेस होता है। Her hands trembled as she took it out. Trembled, उनके हाथ ऐसे कपकपा रहे थे जब उन्होंने वो बॉक्स निकाला। She placed it about her throat against her dress and was ecstatic, है ना। अब क्या हुआ कि उन्होंने वो निकाला और वो निकाल कर उन्हें कैसा, उन्होंने क्या पाया कि वो कैसा लग रहा था उनके गले पे, इतना अच्छा लग रहा था कि वो कैसी हो गई, आनंदित हो गई, मतलब बहुत ज्यादा ही खुश हो गई। Then she asked in a hesitating voice full of anxiety, could you lend me this, only this? Why yes certainly. फिर वो जो है क्या बोलती हैं कि हेजिटेट, हिचकिचा कर बोलती है क्या तुम मुझे ये उधार दे दोगी, बस मुझे यही चाहिए। तो उनकी जो फ्रेंड होती है मैडम फॉरेस्टर, वो कहती है हाँ बिल्कुल। She fell upon the neck of her friend, embarrassed her with passion, then went away with her treasure, है ना। वो अपने फ्रेंड के गले लग जाती है जोर से, उसको बहुत अच्छे से गले लगाती हैं और फिर वो जो ट्रेजर होता है, वो जो खजाना होता है, वो लेकर चली जाती हैं। The day of the ball arrived. अब वो जो पार्टी वाला दिन था वो आ गया। Madame Loisel was a great success. She was the prettiest of all, elegant, gracious, smiling and full of joy. तो मैडम लोइजल Was a great success का मतलब कि वो बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही थी, वो वहाँ सबसे ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी और वो खुद भी बहुत खुश थी, स्माइल कर रही थी, अच्छी लग रही थी, है ना। All the men noticed her, asked her name and wanted to be presented. सब लोग जो है, जो सारे आदमी थे उनके आगे पीछे घूम रहे थे, उनसे अप-, उनको मतलब कॉम्प्लीमेंट्स दे रहे थे, उनका नाम पूछ रहे थे और खुद को उनके सामने मतलब नजर में आना चाह रहे थे, है ना। She danced with enthusiasm, intoxicated with pleasure, thinking of nothing but all the admiration, this victory so complete and sweet to her heart. अब वो क्या कर रही थी, enthusiasm होता है जोश और इंटॉक्सिकेटेड होता है नशे में चूर। तो क्या हो रहा था अब वो भाई मतलब इतनी खुश कि सब उन्हें पूछ रहे हैं, सबसे अच्छी वो लग रही, तो खूब जोश के साथ नशे में चूर होकर अपने खुशी से सब चीजें सोच कर कि देखो कितना मुझे सबने एडमायर किया, खूब नाच रही थी। She went home towards four o'clock in the morning. कितनी बज गई थी उन्हें पार्टी में? चार बज गई थी भाई, सुबह की चार बज गई थी। Her husband had been half asleep in one of the little saloons since midnight with three other gentlemen whose wives were enjoying themselves very much. और उनके हस्बैंड कहाँ थे? आधी नींदों में दूसरी तरफ पड़े थे और भी तीन लोगों के साथ जिनकी वाइफ्स भी इंजॉय कर रही थी। He threw around her shoulders the modest wraps they had carried, whose poverty clashed with the elegance of the ball costume. अब उन्होंने क्या किया, क्योंकि ठंड थी तो उन्होंने क्या किया, उनको अपनी वाइफ को जो है एक ऐसा रैप शॉल टाइप उड़ा दिया जो उनके पास सबसे अच्छा था। उसके बाद भी क्या हुआ, वो जो उन्होंने इतना अच्छा आउटफिट और गले में इतना प्यारा डायमंड का नेकलेस पहन रखा था, वो सारी चीजें उनके वो गरीब से रैप से क्लैश हो गई। She wished to hurry away in order not to be noticed by the other women who were wrapping themselves in rich furs. अब उन्होंने क्या किया, जल्दी जल्दी वहां से निकलने की कोशिश की कि भाई जो दूसरी औरतें हैं जो अपने इतने अमीर अमीर फर्स वाले उनके पास हैं रैप्स, वो मुझे नोटिस ना कर पाए। Loisel detained her wait, said he, I am going to call a cab. Loisel उनके जो हस्बैंड थे उन्होंने उनको रोका। डिटेन्ड करना रोकना, ठीक है, डिटेन्ड का मतलब होता है रोकना, ठीक है, कि रुक जाओ हम कैब कर लेते हैं, मतलब टैक्सी कर लेते हैं। But she would not listen and descended the steps rapidly. लेकिन उन्हें इतनी चिंता हो रही थी कि यार ऐसे गरीब से रैप में मुझे देख लेंगे ये लोग, तो उन्होंने कुछ भी नहीं सुना और वो आगे भागे जा रही थी। When they were in the street, they found no carriage and they began to seek for one, hailing the coachman whom they saw at a distance. है ना, और जब वहाँ स्ट्रीट पे पहुंच गए वो, तो उन्हें कोई भी कैरेज, कोई भी गाड़ी नहीं मिल रही थी। हेलिंग का देखो वैसे मीनिंग होता है जय जयकार करना, लेकिन यहाँ पे हेलिंग का मीनिंग क्या था कि वो चिल्ला रहे थे कोचमैन को जो थोड़ी दूर पे था।
They walked along towards the river hopeless and shivering. वो पूरी जो रिवर है उन्होंने क्रॉस करी वहां से, मतलब पास में से, और उनको बहुत ठंड लग रही थी तो कपकपा रहे थे। Finally they found one of those old carriages and one sees in Paris after nightfall. फिर उन्हें फाइनली एक पुराना सी गाड़ी, पुरानी सी गाड़ी मिल गई जो कब रात होने के बाद जो है नाइट फॉल, मतलब जब बिल्कुल थोड़ा सुबह का टाइम आने लग जाता है ना, उस टाइम पेरिस में दिख जाती है। It took them as far as their door and they went wearily up their apartment. Wearily थकान भरे, है ना, थकान के साथ या थके हुए, ठीक है। तो उन, उसके कैरेज ने उन्हें जहां तक वो छोड़ सकता था उनके दरवाजे के करीब वहां तक छोड़ा और वो दोनों थके थके अपने अपार्टमेंट में घुसने लगे। It was all over for her, और वो जो भी रात थी जो इतनी अच्छी थी उनके लिए वो खत्म हो चुकी थी। And on his part he remembered that he would have to be at office by ten o'clock. ठीक है, अब ये सब होने के बाद जो उनके जो हस्बैंड थे उन्हें याद आया कि उन्हें सुबह दस बजे ऑफिस जाना है, भाई ऑलरेडी चार पाँच तो बज गई है। She remove the wraps from her shoulder before the glass for a final view herself in her glory. अब उन्होंने क्या किया, आईने के सामने खड़े होकर वो जो रैप था वो हटाया और खुद को निहारने लगी एक लास्ट बार। Suddenly she uttered a cry, her necklace was not around her neck. OMG, ये क्या हो गया? उन्होंने जैसे ही वो रैप हटाया तो उन्होंने क्या पाया कि भाई डायमंड का नेकलेस गायब है, और चिल्ला पड़ी वो जोर से। Loisel already half undressed asked what is the matter. Loisel उनके हस्बैंड जो ऑलरेडी चेंज कर रहे थे उन्होंने पूछा कि क्या हुआ। She turned towards him excitedly, I have I have I no longer have Madame Forestier's necklace. अब वो एकदम मतलब भाई मेरे पास उनका नेकलेस नहीं है। He arose in dismay, how is that, it is not possible. वो मतलब बिल्कुल परेशान हो जाता है कि भाई कैसे हो गया ये, ये पॉसिबल ही नहीं है, इतना महंगा डायमंड का नेकलेस तुमने खो दिया। And they looked in the folds of the dress, in the folds of the cloak, in the pockets everywhere. उन्होंने हर जगह जो भी उन्होंने ड्रेस पहनी थी, अपने पॉकेट्स में, अपनी जेबों में, अपने क्लॉक्स में, रैप में, हर जगह उन्होंने ढूंढ लिया, उन्हें कुछ भी नहीं मिला। They could not find it. He asked, you are sure you still had it when we left the minister's house? अब उनके हस्बैंड पूछते कि तुम्हें, तुम पक्का कंफर्म हो ना कि भाई जब हम मिनिस्टर के घर से निकल रहे थे तब तुमने पहना हुआ था वो। Yes, I felt it as we came out, but if you had lost it in the street, we should have heard it fall. It must be in the cab. है ना, अब वो बोलते हैं कि यस मैंने पहना हुआ था, मैंने उसे फील किया था, बट अगर स्ट्रीट पर गिरा है तो भी हमें पता चल जाता कि भाई आवाज़ आ जाती गिरने की, लेकिन हो सकता है कि वो जो है कैरेज में, टैक्सी में ही रह गया हो। Yes it is possible, did you take the number? No. अब वो बोलते हैं हाँ ये हो सकता है, क्या तुमने नंबर लिया था गाड़ी का? तो वो बोलते हैं नहीं, नहीं लिया था। And you, did you notice what it was?
No, उन्होंने कुछ भी नोटिस नहीं किया। They looked at each other utterly cast down. Finally Loisel dressed himself again. I am going, he said, over the track where we went on foot to see if I can find it. Finally अब कुछ नहीं हो सकता था तो लॉइजल ने अपने कपड़े वापस पहने और कि भाई मैं जा रहा हूँ वहाँ पे स्ट्रीट पर, जहाँ पे हम आए उस रास्ते से वापस देखता हुआ आता हूँ, क्या पता मुझे मिल जाए, कुछ सुराग मिल जाए। And he went, she remained in her evening gown, not having the force to go to bed. और वो वहीं रुक गई और उनसे हिम्मत ही नहीं हो रही थी कि भाई वो लेटे भी जाके या बेड पे बैठे भी। Toward seven o'clock her husband returned. सात बज गए और सात बजे उनके हस्बैंड वापस आते हैं घर। He had found nothing. He went to the police and the cab offices and put an advertisement in the newspaper offering a reward, है ना। और अब क्या होता है, वो घर आते हैं, घर आते हैं तो वो क्या कर, काम करते हैं कि पुलिस में भी इन्फॉर्म कर देते हैं और क्या करते हैं कैब ऑफिस में भी इन्फॉर्म कर देते हैं कि यार अगर कोई डायमंड का नेकलेस मिला है तो प्लीज़ मुझे लौटा दो, एडवर्टीजमेंट करते हैं और एक रिवॉर्ड भी रखते हैं, कि इनाम भी रखते हैं। She waited all day in a state of bewilderment before this frightful disaster. अब क्या होता है, वो पूरा टाइम जो है वेट करती हैं, किसमें, घबराहट में, है ना, उनको घबराहट हो जाती है। और ऑब्वियसली यार किसी का इतना महँगा डायमंड नेकलेस जो आप पे भी नहीं कर सकते वापस, तो आप कितना घबराहट हो जाती है आपको। तो बिविल्डरमेंट का मतलब होता है घबराहट, ठीक है। वो घबराहट में पूरा दिन उनका ऐसे ही निकल जाता है कि यार क्या होगा, नेकलेस नहीं मिला तो कैसे पे करेंगे, क्या करेंगे। और इसी के साथ आगे की कहानी हम पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में। इसके आगे क्या हुआ, क्या वो नेकलेस मिलता है या वो आगे क्या करते हैं, वो जानेंगे हम नेक्स्ट पार्ट में। तब तक के लिए this is Madiha Khan signing off right now. Bye bye, have a nice day.